नमस्कार आप देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैं हूँ आपके साथ मुस्कान असमानी रुख करेंगे मद्यप्रदेश की बड़ी खबरों का शियम सिवराज सिंग चोहान ने गौलियर ग्रामीर शेतर में बीजेबी प्रत्याश्री के समर्थल में जन्सभा की कॉंगरिस मेरी योजना बंद करने वाली पार्टी ensh जब जब सत्ता में आये थी तो कॉंगरिस ने मेरी सारी योजनाओं को बंद करवा दिया था आगे शिवराज सिंग चोहान ने कहा कि मैं सरकार नहीं चलाता मैं परिवार चलाता हूँ और आप सब मेरा परिवार है इस दोरान सीम ने जनता से सवाल भी किये सीम ने किसानों के बहाने कौंग्रस पर निशाना साधा उन्हों ने कहा कि राजपैनों को 1250 मिल रहे है तो किसानों को भी 6000 रुपए सरकार दे रही है और पियम मोदी भी 6000 दे रहे है इस तरह 12000 रुपए मिल रहे है जो तमाम किसान मौजूद रहे उनसे पूछा अगर उनका एडमिसन मेडिकल इंजरिंग कॉलिग में कहीं होगा तो फीस चाहे कुतनी भी हो उनकी वो फीस उनके माता पिताबी भरवाएंगे उनका मामा सिबरासी जोहन भरवाएगा भाल की जुनका पाइसी शर्कार भरवाएगा और इसके आगे अब खबर चिंदवारा से है जहां जुनसपा को संबोधित करते हुए केंद्रिय मंत्री नितिन गटकरी ने कहा कि विदेशी पैसा है आए तो रख लोग खाना है अपना वोट ना मुक्यमंत्री को ना तो कमलात को अपना वोट सिर्फ देश हित में करे जौरान उनों ने सौसर शेत्र के मुक्य फसल संत्रा और कपास को विदेश निर्यात करने की भी बात कई है साथी भाच्पा प्रत्याशी ने केंद्रिय मंत्री से सौसर से पंडुरणा फोर्ड लाइन रोड बनाने की बात कई है जिस पर नितिन गटकरी ने कहा कि ये संभव है लेकिन आप पहले सौसर से भाच्पा को चुन करना है खबर चंदेरी से है जहां विदान सबज राम नस्दीक आते ही प्रत्याशीयों को जिताने के रिये स्टाप प्रचारकों की ओर से लगातार सभाई की जारी है इसी कड़ी में चंदेरी विदान सबज से भारती अजन्दा पार्टी के प्रत्याशी जगरनाथ सिंग रगवन्षी के समर्थर में विशाल आमजन सबज को संबोधित क्या गया इस दोरान भारती अजन्दा पार्टी के कारकरताओं के साथ आमजन सबज में हजारों के संख्या मिनगर वासी और ग्राम वासी मौजूद नजर आए जनार देर विदान सबज के बिलावर करा के बीरेट पठार में सड़क को लेकर सांसद नकुलात और प्रत्याशी सुनील उईके को सभा से पहले ग्रामीरों ने रोक लिया और दोनों के सामने अपनी बातों को रखा वही पूरी घटना का वीडियो भी जमकर वारल हो रहा है वारल वीडियो में ग्रामीर सांसद और प्रत्याशी को शेत्र में घुस्तने नहीं दिया जा रहा है पूर ब्लॉक अध्याक्ष घंशाम तिवारी ने उस मामरे में बताये कि उनकी समस्या सड़ा की है जो बारिश के समय जादा परिशानी खड़ा कर देती है सांसद और प्रत्याशी के आश्वासन पर ग्रामीर सबा में सम्मिलित हुए और पूर ब्लॉक अध्याक्ष ने भाच्वा पर बरगलाने का आरोप लगाया अब कबर गौलियर से है जोहां बहोड़ा पूर थाना शेत्र के शंकरपूर गाउं में चुनावी रंजिश के चलते दो पक्षों में विवाद हो गया विवाद के बाद मारपीट में आदा दर्जन लोग घायल हो गए और पुलिस ने इस मामले में दोनों पक्षों पर मामला दर्श किया है आपको बता दे कि शंकरपूर में बरा और थरा गाउं के लोगों में विवाद हुआ था चुनाव प्रचार के दोरान इन दोनों में जड़ाप हुई थी और वही बीजेपी प्रत्याशी भारत सिंग कुश्वाहा के समर्थ तक अपना प्रचार कर रहे थे तब ही बहा उनका कॉंग्रूस प्रत्याशी साहब सिंग गुर्जर के समर्थ को से विवाद हुआ और विवाद इतना बढ़ा कि दोनों पक्षों में खूनी संगर्श हो गया जिसमें सचिन गुर्जर, बलकेश गुर्जर और राम नरेश गुर्जर घायल तक हो गए वह दूसरे पक्ष्टे लोग भी इस मामले में घायल हुए है जबकि मंत्री भारत सिंग कुश्वाह के समर्थ को ने कॉंग्रूस पत्याशी साहब सिंग के समर्थ को पर धंकाने और मार पीट करने का रोप लगाया दोनों पक्षादी रात तक बहोड़ा पुर्थाने पर जमे रहे उनका कहना था कि पुलिस ने उनके साथ अमानविया विभार किया ये लोग अपनी चुकाद दर्च करने के लिठाने पर खड़े थे तब ये पुलिस ने धक्का देकर उन्हें बाउंडरी से ही बाहर कर दिया फिलाल इस मामले में अभी तक इसे के गरफ्तारी नहीं हो पाई है गोर्धन परवत बनाये गया है वही लालती पारा गोशाला में गोवर्धन परवत का विदी विधान से पूजा भी की गयी है साती भोग और प्रसादी का आनंद भी शद्हालोंने लिया गौशाला के महंत ने भगवान श्री कृष्ण की पूजा अर्चना के बाद दोक्तंत्र के सबसे बड़े उत्सफ चुनाओ के लिए का नोखा संदेश दिया इस दौरान महंत ने कहा कि पूजा अर्चना के साथ अपने हंकार को भी यहाँ पर समर्पित करके जाएं साथ इक गौरक्षा और प्रकितिसन रक्षन का संकल पले जिस प्रकार से गौदान का महत्व है उसी प्रकार से मतदान का भी महत्व है इस दौरान उन्होंने अपील की है कि राज्ट को विकास के पत पर ले जाने वाले को ही अपना वोड दे और राज्ट के रक्षा और विकास में सहीयोगी बने अब खबर गॉलियर से है जहां दलित नावालिक लड़की से दुशकर्म और मारपीट कर धंकाने के मामले में आरोपी रोहिट सिंग जादौन के खलाफ कोट निधारा बयासी के तहद वारेंट जानी क्या है आरोपी रोहिट सिंग जादौन को 28 नमंबर को नियायले में हर हालत में पेश करने का आदे इश्टिया गया है नए तो उसकी संपत्ती पर कुर्की की कारवाई की जाएगी आपको बता दे कि आरोपी राहिट जादौन लगबा के एक साल से फरार है उस पर पुलिस हरीक शक ने 2000 रुपए का इनाम भी खुशित क्या है गोर तलबै की शहर के इंदर गंच थाना शेतर की दलित नाबालिक लड़की ने 16 जनवरी को आरोपी रोहिट सिंग जादौन के खलाफ मुकदमा दर्ज कराए था पुलिस के मुदाबिक नाबालिक लड़की लगातार दुशकर्म से गर्बवती हो गई थी जिसका आरोपी ने लड़की की इच्छा के वरुद जाकर गर्बपात तक करा दिया उसका मुकदमा अलग से रोहिट सिंग जादौन के खलाफ दर्ज है इस पुलिटन में फिलहाल के लिए बस इतना ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहेगे प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार